यदि आपके ग्रह खराब है तो बड़े ही सरल तरीके से वो ठीक हो सकते हैं। इसके विचित्र, अचूक और अति सरल उपाय हैं। आपको करना है सिर्फ एक काम, अपने परिवार वालों का, अपने आसपास के लोगों का सम्मान आपको करना है। लेकिन उससे ग्रह कैसे ठीक होंगे विस्तार से समझाऊंगा, वीडियो पूरी देखना। लेकिन सबसे पहले आपके मन में विराजते ईश्वर को मेरा प्रणाम। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आपके घर परिवार में हमेशा सुख, शांति, समृद्धि और स्वास्थ्य का वास रहे। तो अब सुनिए कि आपने अपने नौ ग्रहों को कैसे ठीक कर सकते हैं आप, और उनका शुभ फल कैसे पा सकते हैं। किस ग्रह के खराब या कमजोर होने से क्या होता है, किस संबंध को ठीक करने से वो ग्रह क्या शुभ प्रभाव देने लगता है, यदि वो ग्रह शुभ स्थान पर है तो क्या होता है, और यदि वो ग्रह अशुभ स्थान पर है तो क्या होता है, उस ग्रह से जुड़े संबंधों को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले बात करते हैं सूर्य ग्रह की। सबसे पहले मान लीजिए कि सूर्य के कमजोर या खराब होने पर क्या होता है। अब इस बात को समझ लेते हैं कि सूर्य के कमजोर या खराब होने पर होता है, यदि सूर्य कमजोर हो या खराब होता है तो सरकारी नौकरी में परेशानी होती है, सिर दर्द, नेत्र रोग, हृदय रोग और मस्तिष्क की दुर्बलता आदि समस्याएं इंसान को होती है। यदि किसी का सूर्य खराब है तो उसके साथ एक और समस्या बहुत अधिक होती है। ऐसे व्यक्ति का समाज में जो है मान सम्मान बिल्कुल नहीं होता। वो कुछ भी कर ले उसे समाज में मान सम्मान नहीं मिलता। ऐसे व्यक्ति में आत्मविश्वास की बहुत अधिक कमी हो जाती है। जिस व्यक्ति का सूर्य दुर्बल हो, ऐसा व्यक्ति किसी की आंखों में आंखें डालकर बात नहीं कर सकता। ऐसा व्यक्ति मतलब है उसके पिता से भी संबंध जो है ठीक नहीं रहते। अब इन सभी समस्या से छुटकारा पाने के लिए आपको अपना सूर्य मजबूत करना होगा। लेकिन कैसे? अपने एक संबंध का सम्मान करके। किस संबंध को ठीक करने की आवश्यकता है आपको? देखिए, सूर्य जो है पिता का कारक है और सूर्य आत्मा का कारक है। सरल भाषा में इसका मतलब ये हुआ कि आपकी कुंडली में सूर्य जो है आपके पिता के साथ आपके संबंधों को भी दर्शाता है। इसलिए सूर्य के कमजोर या खराब होने पर या फिर वो सारी समस्याएं होने पर जो मैंने आपको बताई है, आपको अपने पिता से संबंध सुधारने की आवश्यकता है। तो पिता का सम्मान करने की आवश्यकता है, लेकिन ये करना कैसे है, लेकिन उससे पहले कुछ और जान लीजिए।
यदि पत्रिका में सूर्य शुभ स्थान पर है तो क्या होता है? यदि आपकी कुंडली में सूर्य शुभ स्थान पर बैठा है, बलवान है, लेकिन इसके बावजूद भी आप अपने पिता का सम्मान नहीं करते या पिता का अपमान करते हैं तो आपका सूर्य बलहीन होना आरंभ हो जाएगा, कमजोर होना शुरू हो जाएगा और इसका फल आपके जीवन पर यह पड़ेगा कि सूर्य संबंधित सभी क्षेत्रों में आपको हानि शुरू हो जाएगी, अपयश मिलने लगेगा। पिता का अनादर करने पर भी सूर्य की प्रकृति, सूर्य का स्वभाव आप में कम होना शुरू हो जाता है। आपका शारीरिक, मानसिक और आत्मिक बल धीरे-धीरे कम होना लगता है और सूर्य आपकी कुंडली में शुभ स्थान पर होने पर भी आपको अशुभ फल ही देने लगता है। अब यदि पत्रिका में सूर्य अशुभ स्थान पर है तो क्या होता है? अब यदि आपकी जन्म पत्रिका में सूर्य खराब है और आप अपने पिता का सम्मान करते हैं तो आपका सूर्य बलवान होना आरंभ हो जाएगा और आपकी पत्रिका में सूर्य का स्थान कुछ भी हो, वह कैसा भी फल देने वाला हो, आपको मतलब आपके इन कर्मों से आपका सूर्य आपको शुभ फल जो है जरूर देने लगता है। अब मान लीजिए कि आपके भाग्य स्थान का स्वामी सूर्य है और आप अपने पिता को कष्ट दे रहे हैं तो धीरे-धीरे आपका भाग्य आपका साथ जो है बिल्कुल छोड़ देगा। अब यदि आप अपना सूर्य सोम खुद ही खराब करना चाहते हैं, जीवन में दुख भोगना चाहते हैं, तो अपने पिता को कष्ट देना शुरू कर दे, एकदम सरल है। अब सुनिए सबसे बड़ी बात, पिता के साथ संबंधों को ठीक कैसे करें। ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि अपने पिता का सम्मान करें, लेकिन ये सब करना कैसे है, क्या-क्या करना है। तो सबसे पहले प्रातः उठकर माता-पिता को प्रणाम करें। रात को सोने से पहले उनके पैर आप दबाएं। समय-समय पर उन्हें उपहार दें। जैसे आपकी सैलरी मिली है या कहीं से भी धन आपको मिला है तो उसे अपने पिता या माता को कोई उपहार लाकर दें, उन्हें प्रसन्नता होगी। वो कुछ कहे तो एकदम उनकी बात काटे नहीं, उनकी आज्ञा का पालन करें। आप अपने पिता का सम्मान करें तो समाज में आपका सम्मान अपने आप जो है शुरू हो जाएगा, बढ़ना शुरू हो जाएगा और आपका सूर्य जो है शुभ फल आपको देने लगेगा। बाकी के घरों को आप कैसे ठीक कर सकते हैं उसके लिए और भी वीडियो लेकर आ रहा हूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी कर दीजिए और औरों को भी शेयर कीजिए ताकि उन लोगों का भी भला हो पाए। घंटे का बटन दबाकर ऑल वाला ऑप्शन चुन ले। तो मिलते हैं मेरे प्रिय दर्शकों अगले वीडियो में। जय भैरव बाबा की जय भोलेनाथ।